हलो फेंट्स, M.V. Direct Cellar में आपका अस्पागत है फेंट्स, आज हम बात करेंगे जाने माने ब्रांड के बारे में M.V. का आपसा 80 फेंट्स, यह है कितानों की उपस बढ़ाने में शादना रहर्प करता है और फेंट्स, 40 वर्सों से भी ज़्यादा इक प्रमप्राय के साथ एक अंतरराष्टी ब्रांड है इन वर्सों में इसकी प्रभाव कारिता को साबित करने के लिए 80 से भी ज़्यादा अंतरराष्टियों भारतिय कर्शिदी सुद्धालों में विबिन परकार की मिट्टियों में इसको विबिन परकार की फसलों के साथ इसे जाचाए तो फ्रेंट्स, यहों की शुरुवाद यहां से होती है, कोई भी फसल करना है तो फ्रेंट्स, मैंने क्या है, एक दो गमलों में मिट्टी लिया है, बराबर-बराबर कि यह क्षिटिक पष्टिक करते हैं तो अगर में इसको बूराओ करने आप्सी और शुतिक करना यहां पर इसके अंदर पानी लेए हूँ वाटर और यह में इसके अंदर पानी डालूंगा इतना ताए कि इसके उपर सीधा जमीन के उपर इस्प्रे करूँ और फिर बाद में 12 गंटे बाद में फिर इसका प्लाओ करेंगे फ्रेंगे तो फ्रेंड्स मैं इसका सुलूशन तयार करता हूँ अपन जैसे इस्प्रे टंगी लेते हैं 15 लिटर पानी की तो उसके अंदर भी ऐसे सेंपर के रहे होती है मैं छोटी इस तर पर दिखा रहा हूँ आपको लेजी फ्रेंड्स मैंने इसमें इतना पानी डाला है और अब इसमें पाच्चा बूंद इस आप सा एटिकी मिलाओंगा और अच्छी तरह इसको मिला लेंगे फ्रेंड्स आप सा एटिके अंदर असी परकार के तत्व है जो बारा गंटे पहले अपने इस्प्रे करते हैं उससे अपने जमीन के अंदर जो सोय हुए तत्व है वो सारे सक्रिय हो जाते हैं और जमीन के अंदर जब हम सिचाय करते हैं बारा गंटे बाद में तो जमीन में समान तरीके से पानी फैलता है जहां 6 इंच पानी जाता है वहां 8 इंच तक आप साइटी पानी पहुंचाने में हेल्प करता है तो फ्रेंट्स 12 गंटे पहले इस प्रे करने से ये फाइदा होता है फ्रेंट्स जब भी आप सी चाहे करें तो बारा गंटे पहले आप साइटी का इस्प्रे जरूर करें फ्रेंट्स आपने वीडियो देखा इस वीडियो में मैंने दोनों गमलों में मिठी ली है एक में आप साइटि का एफ्डल कर दिया है fårब और एक में आप साइटी का एफ्डल काई स्प्रेड नहीं किया है तो दोनों में अपन ग्यओं लगा के देखेंगे और ग्यहूं का रिज़ट देखेंगे ताकि अपना फेद बढ़े अपन किसी को रिक्मंट करेंगे तो उससे पहले अपन खुद यूज करके देखते हैं तभी अपना फेद बढ़ता है अपन दूसरों को रिक्मंट कर पादें जब तक बने रही है आपकी अपने इस चैनल के साथ हम जल्दी लोड़ते हैं एक नए वीडियो के साथ थेंक्यू फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद